दो पक्षू के आपसे विवाद में जम कर हुई गाली गलोज, मारपीट और पत्राव, एक पक्ष के एक दर्जन से अधिक दवंग विपक्षियों के घरों पर पत्राव करकी मारपीट, बवाल के सुचना पर अपर पुलिस अदिक्षक के साथ सदर S.D.M. भारी पुलिस पल और उसे हिंदू मसलिम बता दिया गया है, ऐसा कुछ नहीं है, सबसानती है, इस सुरूबात कैसे हुई तो उन्हें रोका और रोक के फिर आपसी में जादा बिबाद हो गया, दोनों का बिबाद हो गया, बाहर के कोई लड़की आ गया, अनमहले के, हमारे महले में, तो उन इस्तीजी सामान हो गई है, और जिन लोगों ने उदम किया था, वो लड़की भी पकड़े जा चुकी है, और बागी पुलिस कैमरे देख रही है, और कैमरे की आधर पर और शानिमीन कर रही है, जी क्या नाम है कहां के नवाशना है, दुबेक दरोनिया, नहरू कुछ अराजक तक तो ऐसे हैं, जो सराव अराप का कारोबार करते हैं, और सराव लिये रहते हैं, तो काफी तेजगेती से भाग रहे थे, मोटर साइकल से, साइट पुलिस के डर से भागते होंगे, तो यह धर पर नसीम बाबु का घर है, घर के सामने कुछ लोग बैठे थ से नाराज होके भागे, फिरो धर दूसरे पक्सिवाले खटे हो गए, काफी जादान लोगे खटे, लगभख सो पचास लोगे घर के आए, और राम दीमी को छोड़ा सी दे नसीम बाबु की आवाल लगाने लगे, और तो तराफ आए, काफी पत्थरवाजी की, जिससे ऐस महसूस हुआ कि महले का सोहार बिगड़ा रहा है, जबकि ऐसी बात नहीं है, हम लोगों की महले में हिंदू और मुसलिम दोनों ही आप सी भाईचारे के तर पर रहते हैं, पुलिस को तुरंट सूचना थी, पुलिस मौके पर आगए, मौके पर पुलिस को आता देख, कुछ कुछ दोनों को लड़ाना चाहता है? और आपस में लड़ाई जगड़ा की है, पूरा जो बिवाद हुआ है, वो CCTV में कैद है, हम CCTV से पहचान करके हम आगे की कारवाई करेंगे। सिर्कुछ मज़त परितसाद भी बनानी का प्रयास केगा। नहीं, नहीं, ऐसा तो कुछ अभी तत्य प्रगास मेंगी है।